Hello guys, welcome back to my channel learning tips. So आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है management. और management कौन सा चैप्टर है वो आप सबको पता ही है। management यानी कि nature and significance of management means chapter number 1। अब हम business studies के चैप्टर वन, नंबर 1 की जो सेकंड टॉपिक है मीन्स ऑब्जेक्टिव ऑफ management. अब ऑब्जेक्टिव ऑफ management के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। मेरी लास्ट वीडियो जो थी उसमें भी ऑब्जेक्टिव ऑफ management मैंने बताना, बताया था, लेकिन कुछ वीडियो में गड़बड़ होने की वजह से वो वीडियो में आवाज़ नहीं आ पाई लास्ट में। सो that means मैंने दोबारा से सोचा कि भाई आप लोगों को चैप्टर तो समझाना ही है, तो मैं दोबारा से आपको ऑब्जेक्टिव बताने जा रहा हूँ किसके, management के। तो management का जो ऑब्जेक्टिव होता है वो होता क्या है, चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक लाइन बोलता हूँ, वो मैं लाइन हमेशा बोलता हूँ कि मेरे चैनल को Like and subscribe ज़रूर करें। और एक और रिक्वेस्ट है, वीडियो को एंड तक देखें तभी आपके चैप्टर समझ में आएगा। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, let's start. Objective of management. Objective are the ends toward which the activities of organization are directed. Objective उसे कहा जाता है जब जिस एक्टिविटीज़ की मदद से हम ऑर्गेनाइजेशन को डायरेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। That means कि उसकी डायरेक्शन क्या-क्या है, उसका मकसद क्या है ऑर्गेनाइजेशन का, उसकी वजह क्या है ऑर्गेनाइजेशन की उस बनने की, या क्या उसके ऑब्जेक्टिव्स है, क्या उसके मोटिव्स है, क्या उसकी डायरेक्शंस है, ये सब चीज़ें। सो, अब हम लोग इसको थ्री कैटेगरीज में, मेजर कैटेगरीज में इन एक्टिविटीज़ को डिवाइड करते हैं। सो, ये आई हमारी मेजर एक्टिविटीज़। सबसे पहले जो हमारी मेजर एक्टिविटी है वो है ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव के अंदर सर्वाइव, प्रॉफिट और ग्रोथ। यानी कि अगर हमें किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को ग्रोथ करवानी है तो सबसे पहले हमें ये तीन मुद्दे उठाने पड़ेंगे। तीन मुद्दों का मतलब है सर्वाइवल, प्रॉफिट एंड ग्रोथ। अगर कंपनी सर्वाइव कर रही है तो वो क्यों कर रही है? क्योंकि उसे प्रॉफिट हो रहा है, और अगर उसे प्रॉफिट हो रहा है तो that means वो ग्रोथ करेगी। ये ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव है, क्योंकि हर ऑर्गेनाइजेशन का एक ही मकसद होता है, वो मैंने आपको बताया था, वो मकसद है प्रॉफिट कमाना। अगर किसी भी कंपनी को प्रॉफिट नहीं होगा तो वो लॉस में चल जाएगी, लॉस में चल जाएगी तो कंपनी बंद हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल किंगफिशर, किंगफिशर का बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। क्यों?
किंगफिशर एक बहुत बड़ी कंपनी थी, बहुत ज़्यादा उसने ग्रोथ करी, बट उसने उसकी जो सबसे बड़ी कमी निकल करके आई कि जब वो प्रॉफिट में चल रही थी तो उसका जो ऑनर था, जो उसका मालिक था, उसने क्या काम करना शुरू कर दिया, उसने एक्स्ट्रा खर्चे करने शुरू कर दिए। जब एक्स्ट्रा खर्चे करेगा तो जाहिर सी बात है लोन बढ़ता जाएगा, लोन बढ़ता गया कर्जे बढ़ते गए, लोन बढ़ता गया कर्जे बढ़ते गए, और एंड क्या हुआ, एंड ये हुआ कि उसकी कंपनी बर्बाद हो गई और बहुत सारे जो उसके डिपार्टमेंट थे वो बंद हो गए। और सबसे बड़ी जो उसके पास डिपार्टमेंट था, रिसोर्सेज थे, जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट आता था वो आता था एयरलाइन से, उसका भी नाश हो गया। सो सर्वाइव जब कंपनी करती है उसे प्रॉफिट होता है, और जब प्रॉफिट होगा तो जाहिर सी बात है कंपनी ग्रोथ करेगी। आज कंपनी को सौ रुपये का फ़ायदा है तो नेक्स्ट टाइम दो सौ का सोचेगी, दो सौ का फ़ायदा होगा तो पाँच सौ का सोचेगी, पाँच सौ का फ़ायदा होगा तो एक हज़ार का सोचेगी, बढ़ती जाएगी। चलिए इसके बाद सीधा नीचे आ जाते हैं सोशल ऑब्जेक्टिव। अब आता है सामाजिक उद्देश्य। ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है उद्देश्य, कंपनी का क्या उद्देश्य है, क्या वजह है कंपनी चलने की। अब ऑर्गेनाइजेशनल तो उद्देश्य में पता चल गए कि ऑर्गेनाइजेशन क्यों है, क्यों, क्या उसके उद्देश्य हैं। अब आ जाता है सोशल ऑब्जेक्टिव, यानी कि सामाजिक उद्देश्य। सबसे पहले उद्देश्य ज़्यादा टिपिकल वर्ड लगता है, लेकिन मैंने इसलिए बोल दिया ताकि तुम्हारे समझ में आ जाए। क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट, हर सामान का सबसे पहले देखी जाती है क्वालिटी। क्वालिटी अच्छी है तो अच्छा बिकेगा, नहीं अच्छी है तो नहीं बिकेगा। मैगी क्वालिटी है इसलिए आज तक बिक रही है, प्रॉफिट में चल रही है। अब मैगी प्राइस, अब पहली चीज़ तो क्वालिटी, दूसरी चीज़ आती है रीजनेबल प्राइस। पाँच रुपए का भी पैकेट है, यानी कि गरीब से गरीब बच्चा भी खा सकता है। हमेशा कंपनी जो अपने प्रोडक्ट का साइज़ छोटा करके रेट कम करती है वो इसलिए करती है ताकि मिडिल क्लास फैमिली भी उसको अफोर्ड कर सके। मिडिल क्लास फैमिली, क्योंकि अब सौ रुपये का पैकेट है, भले ही उसके अंदर मैगी की क्वांटिटी ज़्यादा होगी, खा नहीं पाएगा आदमी, वो सोचेगा पचास रुपये की तो बहुत महंगी है, लेकिन पाँच रुपये की आते ही वो खा लेगा। चॉकलेट पे ही आ जाओ, अब आपके घर की पॉकेट मनी जब आप छोटे थे तीन या चार साल के, पाँच रुपये थी, तो आप क्या करेंगे, पाँच रुपये वाली तो चॉकलेट खाएंगे, सौ रुपये वाली थोड़ी ना खा लेंगे। सौ रुपये वाली तो कभी कोई ओकेजन आ गया, रिश्तेदार आ गया बाहर का, और कोई कज़न आ गया, सिबलिंग्स आ गए, उनके लिए आ गई तो आ गई, अदरवाइज़ बेकार। तो क्वालिटी और रीजनेबल प्राइस। उसके बाद आता है एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी। जाहिर सी बात है जब क्वालिटी अच्छी होगी, प्राइस रीजनेबल होगा, तो कंपनी क्या करेगी, ग्रोथ करेगी। जब कंपनी ग्रोथ करेगी तो सबसे बड़ी बात निकल करके आती है एम्प्लॉयमेंट। जब कभी भी अगर मेरी कंपनी का टर्नओवर सौ रुपये है और वो हो गया दो सौ रुपये, तो मैं एक एम्प्लॉय को ज़रूर बढ़ाऊंगा। क्यों? क्योंकि मेरा काम भी बढ़ गया है, प्रोडक्शन भी बढ़ गया है, तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी। फिर इकोनॉमिक वेल्थ, जब एम्प्लॉयमेंट होगी तो जाहिर सी बात है जो इकोनॉमिक है, जो हमारे देश की इकोनॉमी है, उसमें भी तरक्की होगी, वो भी ग्रोथ करेगी। जब वो ग्रोथ करेगी, सब पे पैसा होगा तो एजुकेशन भी होगी, हेल्थ भी होगी और वोकेशनल ट्रेनिंग्स भी होंगी। वोकेशनल ट्रेनिंग वो कि अगर कंपनी बढ़ रही है, इंडस्ट्रियल सेक्टर बढ़ रहा है, तो वहाँ पे काम करने वालों के लिए ट्रेनिंग की जा होती है। तो उस ट्रेनिंग के लिए इंस्टीट्यूट खुलेंगे जहाँ पे ट्रेनिंग कराई जाएगी कि भाई आपको कंपनी में कैसे काम करना है, क्या करना है, ये सब चीज़ें।
फिर आता है तीस फिफ्थ, अगर आप प्रोडक्शन कर रहे हैं तो प्रोडक्शन इको फ्रेंडली, ये सबसे बड़ा सोशल ऑब्जेक्टिव होता है। समाज का सबसे बड़ा उद्देश्य ये है, तीन उद्देश्य सबसे इंपॉर्टेंट है, क्वालिटी, रीजनेबल प्राइस और इको फ्रेंडली प्रोडक्शन। यानी कि जब आप कोई माल बना रहे हो तो उससे किसी भी चीज़ को कोई नुकसान ना हो, चाहे वो ह्यूमन हो, चाहे वो लैंड हो, चाहे वो इन्वायरमेंट हो। कोई ऐसा पॉइजनस केमिकल ज़मीन पे ना बहाएं कि उससे ज़मीन की फर्टिलिटी ख़त्म हो जाए या एयर में पॉल्यूशन बढ़ जाए या पानी के अंदर केमिकल जाने से पानी ख़राब हो जाए और गांव के लोगों को परेशानी हो जाए। सो ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है सामाजिक उद्देश्य, सोशल ऑब्जेक्टिव्स का। और क्वालिटी, अगर क्वालिटी ख़राब होगी तो आपका तो नुकसान ही है, जो वो खाएगा उसका भी नुकसान है। फिर आता है पर्सनल ऑब्जेक्टिव। अब पर्सनल ऑब्जेक्टिव क्या है? पर्सनल ऑब्जेक्टिव, अगर मैं वीडियो बना रहा हूँ तो कुछ तो प्रॉफिट होगा, कुछ तो काम करना चाह रहा हूँ मैं, कुछ तो फ्यूचर बनाना चाह रहा हूँ। अब वो फ्यूचर क्या है? वो फ्यूचर दो हैं। पहला कि मेरी बात जो मैं समझाने का मेरा तरीका है वो सब तक पहुँच जाए। दूसरा ये है कि भाई मेरे पास मेरे जो स्टूडेंट्स हैं वो बढ़ जाएं। तीसरा एक क्वालिटी मिल जाए कि हाँ हर कोई जाने मुझे कि हाँ shahrukh sir हैं कोई। सो, उसी तरीके से कंपनी का भी पर्सनल ऑब्जेक्ट होता है। और पर्सनल ऑब्जेक्ट क्या, जब आप कहीं जॉब करने के लिए जाते हैं तो आप एक अच्छी सैलरी एक्सपेक्ट करते हैं। अच्छी सैलरी नहीं मिलेगी तो आप नहीं करोगे काम, या अगर आप मजबूरी में कहीं काम कर रहे हो, अचानक आपको कहीं कोई ऑफर मिल जाए, अच्छी सैलरी मिल जाए, तो आप सीधा वहाँ चले जाओगे। फिर आ जाता है good working condition. Working condition अच्छा होना चाहिए, यानी कि वहाँ पे माहौल अच्छा होना चाहिए। बॉस जो है बदतमीज़ ना होना चाहिए। बॉस अगर बदतमीज़ी करता है, सही काम नहीं करवाता है, तो भैया काम नहीं होता। फिर फिर उसके बाद आते हैं पीयर रिकॉग्निशंस। अगर आपका बॉस आपको रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा है, ये नहीं कह रहा है कि हाँ भाई आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, तो तब भी आदमी काम ढंग से नहीं करता। ट्रेनिंग और डेवलपमेंट, ट्रेनिंग मिलनी चाहिए अच्छी, और कंपनी में डेवलपमेंट होना चाहिए। डेवलपमेंट का मतलब है हमारी जो पोस्ट है उसमें डेवलपमेंट हो, कि जैसे एचआर है तो भैया मैनेजर बन जाए, जनरल मैनेजर हैं तो मैनेजर बन जाए, मैनेजर हैं तो स्टेट मैनेजर बन जाए, तो ग्रोथ होती रहनी चाहिए। फिर सोशल रिकॉग्निशन, भाई जब हमारे पास अच्छी सैलरी होगी, अच्छा काम होगा, अच्छी कंपनी होगी, तो समाज में लोग रेस्पेक्ट करेंगे। जैसे आप लोग, आपके बड़े ब्रदर एंड सिस्टर कोई एच सी एल में है या कोई आई आई बी एम में है, कोई इंजीनियर है, तो आपके माता पिता क्या कहते हैं, पेरेंट क्या कहते हैं, रिश्तेदार क्या कहते हैं, यार इसका भाई इंजीनियर है, इसका भाई मेट्रो में है, इसका भाई आई बी एम में है, इसका भाई स्टेट बैंक में है, कहते हैं नहीं कहते हैं, या इसकी बहन स्टेट बैंक में है, इसकी बहन एयरफोर्स में है। तो क्यों कहते हैं वो? क्योंकि एक अच्छी सैलरी के साथ रेस्पेक्ट भी मिलती है, समाज में भी रेस्पेक्ट मिलती है। हर अगर कोई रिक्शा चला रहा हो तो क्या कहेगा, इसका वही रिक्शे वाला है <laughs> तो वहाँ पे रिकॉग्निशन मिल रहा है, नुकसान ही हो रहा है। सो अच्छा काम अच्छा प्रॉफिट ही दे करके जाता है। अब आ जाता है इंपॉर्टेंस ऑफ management, ये आ जाता है 1.4 इंपॉर्टेंस ऑफ management. हर business और ऑर्गेनाइजेशन में जो टॉप पोजीशन होती है only because of the quality of management, उसका काम होता है कि क्वालिटी देखना, वो management की क्वालिटी है। सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन तब तक अचीव नहीं करती अपने गोल को जब तक management के जो नीचे वाले पॉइंट्स हैं इन पॉइंट्स को फॉलो ना किया जाए। तो वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या है बेटा? Number 1, management helps in achieving groups and goals. Management helps in achieving groups and goals. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है management try to integrate the objective of individuals along with the organizational goals. जो management है वो ऐसा होना चाहिए, उसके ऑब्जेक्टिव ऐसे होने चाहिए कि हर बंदा इंडिविजुअली सही काम करे जिससे ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल है, जो उसका मकसद है, जो उसका एम है, उसको पूरा किया जा सके। क्योंकि ग्रुप जब तक काम नहीं करेगा तब तक ऑर्गेनाइजेशन सक्सेसफुल नहीं होगी। दूसरा, management improves efficiency. Managers try to reduce the cost. अब एफिशिएंसी का मतलब कोशिश होनी चाहिए कि कॉस्ट कम हो। जितनी कॉस्ट कम होगी उतनी ही प्रोडक्टिविटी इंप्रूव होगी, यानी कि कम रिसोर्स खर्च करके एक अच्छा माल बनाया जाए जिससे कि कंपनी को प्रॉफिट हो। और वो कौन कर सकता है? वो अच्छे लोग ही या अच्छे वर्कर ही कर सकते हैं ऐसा काम। बुरा वर्कर तो क्या कर रहे हैं, बैठे रहो, नुकसान हो रहा मालिक का हो रहा, हमें क्या मतलब। तो जाहिर सी बात है ईमानदारी दिखानी चाहिए। Third, management creates a dynamic organisation. Organization have to survive the dynamic environment, so managers keep making changes in the organization to match the environment change. Organization में बदलाव आते रहने चाहिए। मतलब बदलाव कैसे कि इन्वायरमेंटल चेंज, कि अगर कोई भी चीज़ कंपनी में बदल रही है तो उसके साथ साथ कंपनी में चीज़ों का भी बदलना ज़रूरी है। जैसे अब हमें कंप्यूटर की नीड है और हम काम कर रहे हैं रजिस्टर के अंदर, तो जाहिर सी बात है कि भाई जब तक कंप्यूटर नहीं आएगा तब तक चेंजिंग नहीं आएगी। अब हमें प्रिंटर की ज़रूरत है और प्रिंटर हमारे पास है नहीं, तो एक बंदा जा कर के पहले कैफ़े जाएगा, वहाँ से प्रिंट आउट निकलवाएगा, फिर वो वापस आएगा, फिर कहीं जा कर के डीलिंग हो पाएगी। तो अगर प्रिंटर की नीड है तो प्रिंटर आ जाना चाहिए ताकि कंपनी में जल्द से जल्द प्रिंट आउट निकल सके और काम जल्द से जल्द हो और प्रोडक्शन जल्दी से जल्दी हो और माल जल्दी से जल्दी निकल जाए। फिर आता है management helps in achieving personal objective and efficient managers is one who.
Bring a minimum prosperity for employer as well as employees. Managers and the people in such a manner that along with the organizational goal, individual goals and employees is also achieved. देखो, ये मैनेजर ऐसा होना चाहिए जो कंपनी का फ़ायदा पहुंचाने के साथ साथ उसके एम्प्लॉय को भी फ़ायदा पहुंचाए। That means अगर कोई बंदा अच्छा काम कर रहा है तो उसकी पोस्ट को ऊपर कर देना चाहिए ताकि वो और भी अच्छा काम कर सके, ना कि ये कि अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो ओ ये तो मेरे से आगे निकल जाएगा, ओ ये तो मेरे से ज़्यादा फेमस हो जाएगा, मैं इसको दबा के रखूँ। अगर वो ऐसा मैनेजर होगा तो कंपनी सक्सेसफुल नहीं होगी, कंपनी बर्बाद हो जाएगी, कुछ दिन तक तो सर्वाइव कर पाएगी लेकिन एंड एट द एंड वो ख़त्म हो जाएगी। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। Fifth, management helps in development of society. Management जो है सोसाइटी को भी डेवलप करता है। जैसे efficient management always multiple objective give to important to social obligations toward different groups of people such as employees, customers and suppliers. अगर management का डेवलपमेंट, अगर management अच्छा है और management सही तरीके से हो रहा है तो उसके बहुत सारे ऑब्जेक्टिव जैसे सोशल ऑब्जेक्टिव भी सही हो सकते हैं। जैसे अगर मेरी कंपनी की आदत अच्छी है, मेरे मैनेजर की आदत अच्छी है, मेरे मालिक की आदत अच्छी है, तो जो एम्प्लॉयज़ है वहाँ पे वो लंबे टाइम तक काम करेंगे और ईमानदारी से काम करेंगे। तीसरा, जो कस्टमर है दो बात से आपके पास आता है। पहला, आपका क्वालिटी अच्छी हो, दूसरा आपका रीजनेबल प्राइस हो, तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका Nature. अगर आपका Nature अच्छा है तो कई बार कस्टमर सिर्फ Nature Nature की वजह से ही कंपनी में से डील करता है। वो सोचता है कि यार अगर और कहीं जाऊंगा तो क्या पता कैसा आदमी मिल जाए, मेरी बातों को समझे ना समझे, मेरी मजबूरी को समझे ना समझे, यार ये बहुत अच्छा आदमी है, मैं तो इसी से काम करूँगा, भले ही एक दो रुपये इसने बढ़ा दिए हों। कई बार ये होता है कि बराबर वाले के दो दुकानें हैं मार्केट में, एक बीस रुपये का सामान बेचता है, एक बाईस रुपये का सामान बेचता है, तो इंसान बाईस वाले पे जाता है। पता है क्यों? कई बार वो क्यों जाता है? क्योंकि उसकी आदत अच्छी है, उसका Nature अच्छा है। बराबर वाला झिड़क रहा है, धक्के दे रहा है, चलो निकलो, मुझे नहीं कोई काम वाम है नहीं मेरे पास माल, भीड़ हो रही है, यार एक जगह थोड़ा महंगा दे रहा है, लेकिन हाँ उसकी आदत बहुत अच्छी है। तो कई बार हम आदत की वजह से भी जाते हैं। उसके बाद सप्लायर्स, अगर सप्लाई अच्छी है और सप्लायर्स अच्छे हैं तो जाहिर सी बात है आपकी गुडविल मार्केट में बन जाती है। मार्केट में ना, business में सबसे बड़ी बात होती है गुडविल होना, ठीक है, गुडविल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, Nature of management. अब आ जाता है management का Nature क्या है। अब management का Nature, management को हम साइंस भी कह सकते हैं और आर्ट भी कह सकते हैं। साइंस इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें हमें नॉलेज भी चाहिए और एक सिस्टमेटिक वर्क भी चाहिए।
ठीक है, उसके कुछ प्रिंसिपल्स भी है, रूल भी हैं और कुछ एक्सपेरिमेंट भी हैं, यानी कि एक्सपेरिमेंट, रूल्स, नॉलेज, सिस्टमेटिक तरीका, ये सब चीज़ें क्या हैं, management को साइंस की तरफ लेकर के जाती हैं। और यूनिवर्सल वैलिडिटी, पूरे दुनिया में management की ज़रूरत होती है। मैंने तुम्हें बताया था आपके घर से लेकर के आपके स्पोर्ट्स तक, आपके स्पोर्ट्स से लेकर आपके स्कूल तक, आपके स्कूल से लेकर के आपके अ, क्या कहते हैं कंपनी तक, हर जगह management की ज़रूरत है। अब ये तो हो गया साइंस। अब आता है management एज एन आर्ट। अब management आर्ट कैसे है? Systematic body of knowledge, knowledge तो होनी चाहिए लेकिन थियोरेटिकल नॉलेज भी ज़रूरी है। थियोरेटिकल नॉलेज का मतलब ये है कि आसपास का ज्ञान भी ज़रूरी है। ये नहीं कि सिर्फ जो किताब के अंदर management की बातें पढ़ी बस वही इंपॉर्टेंट है, अपना भी तो दिमाग लगाना है, तभी तो management में कुछ नया निकल करके आएगा, नहीं तो वही घिसा पिटा बीस तीस साल पुराना management लेकर के चलते रहोगे। तो जब तक आपके पास कुछ एक्स्ट्रा नहीं होगा दिमाग में तब तक बेकार है। तो management आर्ट क्यों हुआ? क्योंकि आपके पास कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज है, कुछ एक्स्ट्रा क्वालिटीज़ है। उसके बाद आता है पर्सनल एप्लीकेशंस, पर्सनलाइज एप्लीकेशन, यानी कि आपकी खुद की भी पर्सनल व्यूज़ होने चाहिए। ये नहीं कि जो मैनेजर ने कह दिया वही कर दिया, कुछ नया करो। जैसे मैंने तुम्हें एक स्टोरी बताई थी बहुत पहले कि अजंता एक टूथपेस्ट कंपनी थी, तो मैंने बहुत पहले आप लोगों को बताई थी स्टोरी, कुछ जो बच्चे मेरे स्टूडेंट हैं और जो मेरे जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। तो अजंता एक टूथपेस्ट की कंपनी थी, उसमें ए, मसला ये हुआ कि टूथपेस्ट जो है वो अब ये याद नहीं आ रहा, शायद अजंता थी या कौन सी, मे बी अजंता ही थी। तो उसकी जो प्रोडक्शन था वो बढ़ नहीं रहा था, बहुत एक साल हो गए, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, सेम जितने कस्टमर थे उतने ही थे। वो परेशान, उन्होंने कहा कि भाई जो भी मेरे कंपनी के प्रोडक्शन को बढ़ाएगा मैं उसको जो वो कहेगा मैं वो उसको इनाम दूंगा। अब भाई बड़े बड़े मैनेजर सारे के सारे लगे पड़े, दिन रात एक कर दी, लेकिन किसी से भी वो हल नहीं हो सका, प्रोडक्शन नहीं बढ़ सका। तो एक कंपनी में नया नया लड़का ज्वाइन किया था, सुक्का सा पतला सा। अब उससे कहा कि भाई आ, उसने कहा कि जी मैं सीईओ साहब से मिलना चाहता हूँ। कहते हैं आप तू सीईओ साहब से मिलेगा अभी दो दिन तुझे कंपनी ज्वाइन करेगा। उसने कहा जी मेरे पास एक फार्मूला है जिससे यहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ सकता है। तो सीईओ साहब तक बात पहुँची, उन्होंने कहा भाई बुलाओ उसको। वो गया, उसने कहा कि जी छः महीने के अंदर अंदर मैं आपका प्रोडक्शन बढ़ा दूंगा। उसने कहा प्रोडक्शन बढ़ा दोगे, कैसे बढ़ाओगे? उसने कहा जी बढ़ जाएगा प्रोडक्शन, बस आपको एक काम करना है। उसने कहा काम बताओ। कहने लगे लेकिन मैं बताऊंगा पूरी कहानी तब जब प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। उसने कहा ठीक है भाई तू प्रोडक्शन बढ़वा पहले। तो उसने कहा कि आपकी जो टूथपेस्ट की जो ट्यूब होती है उसका जो सर्कल है जिसमें से टूथपेस्ट निकलता है उसके सर्कल को बढ़ा दीजिए, चौड़ा कर दीजिए उसको। और उन्होंने कहा ठीक है भाई, जब सारे काम किया ये भी करके देखते हैं, हमने तो एडवर्टाइजमेंट में लाखों रुपए फूक दिए, यहाँ तो सिर्फ ये छोटी सी बात कह रहा है कि इसके सर्कल बढ़ा दो। और छः महीने बाद प्रोडक्शन हो गया डबल।
ओ भैया, पूरी कंपनी में तहलका मच गया, हर कोई परेशान। सीईओ साहब ने दोबारा उसे लड़के को बुलाया, उसने कहा बड़े बड़े मैनेजर जो नहीं कर सके तूने एक दिन में कर दिया, हुआ कैसे लेकिन ये मुझे बता। उसने कहा देखो जी हुआ तो कुछ नहीं, कस्टमर आपके जू के तू है। अब जब आपने उसका सर्कल बढ़ाया, गोला बढ़ाया, तो पहले टूथपेस्ट निकला करता था उस गोले में से, उस सर्कल में से, उस छेद में से कम। अब आपने जब छेद का साइज़ बढ़ा दिया, होल का साइज़ बढ़ा दिया, तो अब उसमें से टूथपेस्ट निकलने लगा ज़्यादा। तो जो फैमिली पहले टूथपेस्ट को महीने में एक बार इस्तेमाल करती थी, मतलब महीने में एक बार चलता था जो टूथपेस्ट, अब वो महीने में दो बार चल रहा है। तो दो बार चलने की वजह से आपके कस्टमर तो जू के तू हैं, बस आपकी डिमांड बढ़ गई और अब माल डबल जाने लगा, इस वजह से आपकी प्रोडक्शन डबल हो गई। तो उसने कहा वाह। अब देखो यहाँ पे उसने कुछ नहीं किया, उसने सिर्फ दिमाग चलाया, अपने दिमाग का इस्तेमाल किया और प्रोडक्शन बढ़ गया। और प्रोडक्शन कैसा बढ़ा, प्रॉफिट ही प्रॉफिट, बल्ले ही बल्ले। और अब उसने फिर क्या कहा कंपनी के सीईओ को, उसने कहा कि जी मुझे, मैं कंपनी आऊँ ना आऊँ, मेरी सैलरी घर तक जानी चाहिए जब तक मैं ज़िंदा हूँ, और उसके बाद भी मुझे पैसे मिलते रहने चाहिए। लो फ्री फंड का उसको काम मिल गया, मज़े के मज़े, सिर्फ एक आइडिया से। चलिए फिर आगे देखते हैं, based on practice and creativity. देखो वही वाली बात है, उसके अंदर क्रिएटिविटी थी, कुछ नया करने की चाह थी, तो उसने फ़ायदा उठाया। कुछ नया आना चाहिए तभी कंपनी आपको डिमांड देती है, तभी आपको कंपनी प्रॉफिट देती है। भाई कंपनी भी तो कुछ चाहती है, आपसे एक्सपेक्ट करती है। अब आता है management as a profession, well defined body of knowledge, restricted entry, presence of professional association, existence of ethical codes and service motive. देखो management एज अ प्रोफेशन क्या है, सबसे पहले तो एक अच्छी नॉलेज होना चाहिए। रिस्ट्रिक्टेड एंट्री, रिस्ट्रिक्टेड एंट्री का मतलब है कि कुछ ऐसी चीज़ें जो management के लिए फ़ायदेमंद नहीं है वो नहीं करनी चाहिए। तीसरा, हमें जो प्रोफेशनल है उसको सीरियसली लेना चाहिए। चौथा, जो उसके एथिकल कोड्स है, कोड ऑफ कंडक्ट, यानी कि जो उसकी इंपॉर्टेंट बातें हैं उनको फॉलो करते रहना चाहिए। ये नहीं कि अभी उनको बिना फॉलो करे आप चल रहे हो। और मोटिव होना चाहिए कि हाँ मैं काम कर रहा हूँ, ये नहीं कि बस मैं तो भाई महीना सैलरी आता रहे, जो काम आ रहा है वो मैं करता रहूँ। नहीं, एक मोटिव होना चाहिए कि मैं कंपनी को प्रॉफिट में क्या पहुँचाऊँ अपनी तरफ से। वो कहते हैं ना कि अगर एक इंसान भी कंपनी के लिए बारे में सोच लेगा तो उसको देख करके सौ लोग सोचते हैं, और सौ से एक हज़ार होता है, एक हज़ार से एक लाख होता है, और पूरी कंपनी प्रॉफिट में चली जाती है। जैसे management is both science and art. देखो जब आपने पढ़ा ऊपर साइंस और आर्ट दोनों के बारे में पढ़ा, तो हम ये कह सकते हैं management साइंस भी है और आर्ट भी है। सिर्फ उसे साइंस भी नहीं कहा जा सकता, सिर्फ आर्ट भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि सिस्टमेटिक नॉलेज है, प्रिंसिपल हैं, रूल्स भी हैं, प्रिंसिपल भी है, एक सिस्टम से चलना भी है, लेकिन उसके साथ साथ पर्सनल व्यूज़ भी हैं, और उसके साथ साथ क्रिएटिविटी भी है, प्रैक्टिस भी है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आर्ट और साइंस दोनों कहा जा सकता है management को। So management is both science and art. Level of management, management के थ्री लेवल्स होते हैं जो मैंने आपको पहले भी बताया था, टॉप लेवल, मिडिल लेवल और लोअर लेवल। टॉप लेवल में कंपनी के बड़े बड़े लोग होते हैं जिनका काम होता है प्लानिंग करना, और उस प्लानिंग को इम्प्लीमेंट करता है मिडिल लेवल वाला। ठीक, ठीक है। अब उस प्लानिंग को इम्प्लीमेंट करने के बाद उस प्लानिंग के ऊपर वर्किंग करवाता है वो लोअर लेवल से। जैसे प्लान बनाया कि इस साल हम लोग मैगी के साथ साथ हम सूप भी बनाएंगे, मैगी तो है उसके साथ सूप भी बनाएंगे। अब उसने आइडिया दिया मिडिल लेवल के मैनेजर को। अब मैनेजर ने सुपरवाइज़र को कहा कि यार जाओ पता लगाओ कि सूप के अंदर क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डलते हैं और सूप को और जायकेदार और टेस्टी कैसे बनाया जा सकता है। तो ये अपने वर्कर से, अपने शेफ से अलग अलग तरह के सूप बनवाएगा। अब वो अलग अलग तरह के सूप में जो सबसे ज़्यादा टेस्टी सूप निकल करके आएगा, फिर उनको यूज़ किया जाएगा, कुछ बच्चे बुलाए जाएंगे, वो सूप पियेंगे, जो सबसे ज़्यादा टेस्टी सूप होगा उस सूप को बनाया जाएगा। फिर वो वाला सूप सेलेक्ट करने के बाद इसको टेस्ट कराया जाएगा, फिर इससे इसको, फिर जब ये पास कर देगा कि हाँ यही सूप बेस्ट है, तो फिर इसका प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से काम होता है। अब आ जाता है हमारा the level of management, top level. The consist of senior most and executive organisation. सबसे ऊपर आता है सीनियर मोस्ट, सबसे सीनियर जो होते हैं वो टॉप लेवल में होते हैं। जैसे जो चेयरमैन होते हैं बोर्ड्स ऑफ डायरेक्टर, यानी बोर्ड्स ऑफ डायरेक्टर के मेंबर पाँच सात मेंबर हो गए, फिर मैनेजिंग डायरेक्टर हो गए, फिर जनरल मैनेजर हो गए, प्रेसिडेंट हो गया, वाइस प्रेसिडेंट हो गया, सीईओ। सीईओ होता है chief financial officer, chief financial officer हो गए, सीईओ हो गए, कंपनी एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, यानी कि सीईओ का मतलब होता है कंपनी एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, एग्जीक्यूट करने वाला कंपनी को, जो कंपनी की हर चीज़ पे ध्यान रखेगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के मेंबर तो वो होते हैं जो कंपनी की कभी-कभी जो मीटिंग होती है उसमें आते हैं, लेकिन मेन जो जिम्मेदारी रहती है वो सीईओ के ऊपर रहती है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। और जो सारा पैसे की जिम्मेदारी होती है वो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के ऊपर रहती है कि पैसा किस तरीके से खर्च हो रहा है, कहाँ खर्च हो रहा है, क्या है। मेन फंक्शंस जो हैं टॉप लेवल के वो हैं determining the objective of enterprises, enterprises यानी कि कंपनी को मेंटेन करना, प्लान्स और पॉलिसीज़ को बनाना, फ्रेम करना, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो मिडिल लेवल है उसको उसका वर्क देखना और ये देखना कि वो सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। Assembling all the resource such as finance and fix assets, हर चीज़ों को ध्यान में रखना कि फाइनेंस सही हो रहा है, यूज़ हो रहा है नहीं, एसेट्स सही है हमारे पास या नहीं। उसके अलावा रिस्पॉन्सिबल होता है welfare and survival of organisation, organisation के वेलफेयर, भलाई के लिए और उसके सर्वाइव करने में बहुत अहम रोल निभाता है। लाइस लाइसेंस वगैरह जो आउटसाइड वर्ल्ड यानी कि इंडिया की कंपनी है तो बाहर लाइसेंस कैसे लेना है, उन किस तरीके से काम करना है, गवर्नमेंट के जो ऑफिसर्स होते हैं उनसे मिलना, उनसे मीटिंग करना, उन कंपनी को अपना वहाँ पे सिचुएटेड करना अलग अलग कंट्रीज़ में, ये सारे काम। और उसके अलावा अलग अलग एलिमेंट्स कोऑर्डिनेशन बनवाना, डिपार्टमेंट को, ओवरऑल डिपार्टमेंट को देखना कि किस तरीके से काम हो रहा है, ये सब का आएगा। उसके अलावा एनालाइज करना इन्वायरमेंट को, सर्वाइव सही हो रहा है नहीं हो रहा है, और भी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और सोसाइटी के ऊपर भी कि हमारी कंपनी का इम्पैक्ट सोसाइटी के ऊपर गलत तो नहीं पड़ रहा है, कोई एडवर्टाइजमेंट गलत तो नहीं बन गया है, या कोई चीज़ से नुकसान तो नहीं हो रहा है, ये सारे काम इनके होते हैं। फिर आता है मिडिल लेवल। मिडिल लेवल का काम होता है डिपार्टमेंट में सेल देखना, परचेज देखना और फाइनेंस देखना, मार्केटिंग देखना, एग्जीक्यूट करना, ठीक है। और जो लोअर लेवल है और टॉप लेवल है, उन दोनों के बीच में मीडिएटर का काम करना है। टॉप लेवल की बात लोअर लेवल को बताना और लोअर लेवल की प्रॉब्लम टॉप लेवल को बताना। मेन फंक्शंस जो होता है वो होता है enter interpretations of policies framed by the top management to lower level, middle level and linking. वही मैंने आपको बताया, दोनों में लिंक का काम करता है, मीडिएटर का काम करता है। Organising the activities of their department for executing the plans and policies. जो भी प्लान और पॉलिसीज ऊपर से आई हैं उनको ऑर्गेनाइज करवाना अपने अपने अलग-अलग डिपार्टमेंट के अंदर। फिर आता है रिक्रूटिंग करना, यानी कि यही ये वाला डिपार्टमेंट जो होता है, ये मैनेजर्स जो लोअर मैनेजर्स होते हैं या प्लांट के जो मैनेजर्स होते हैं या सुपरवाइज़र जो होते हैं या फॉरमैन जो होते हैं, इन सबको यही एक ऐसा डिपार्टमेंट है जो जॉब वगैरह देता है, जैसे एचआर वगैरह आपने कंपनी के अंदर सुने होंगे, ठीक है। उसके अलावा motivating the persons to perform their best ability, ये देखना कि कौन बंदा काम अच्छा कर रहा है, जो भी काम अच्छा करे उसको मोटिवेट करना, उसकी जो एबिलिटी है उसको बढ़ाना, उसको हौसला देना कि हाँ तुम और भी अच्छा कर सकते हो। उसके अलावा डिपार्टमेंट को स्मूथली फंक्शन करवाना और रिस्पॉन्सिबल जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं फर्स्ट, वो सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी इन्हीं की होती है। फिर आता है सुपरविज़न और लोअर लेवल। लोअर लेवल का काम होता है, इसमें सुपरवाइज़र होते हैं, सुपरिटेंडेंट होते हैं, फोरमैन होता है, सब डिपार्टमेंट एग्जीक्यूटिव क्लर्क होते हैं। इन सब का काम होता है जितनी भी इंफॉर्मेशन है, वर्क देखना, क्या किस तरीके से वर्कर काम कर रहे हैं, जो भी एक्टिविटीज़ है वो सही हो रही है नहीं हो रही है, जो मिडिल लेवल प्लान्स बता रहा है उस प्लान को इम्प्लीमेंट करवाना वर्कर से, और जो भी वर्कर की परेशानी है वो मिडिल लेवल को बताना, ठीक है। फिर आते हैं मेन फंक्शंस। मेन फंक्शंस आते हैं रिप्रेजेंटिंग प्रॉब्लम और grievance of worker before the middle level might.
हमेशा जो मेन काम, जैसे जो भी परेशानी होती है तो मिडिल लेवल तक वर्कर कैसे पहुंचाएंगे, वो पहुंचाते हैं इनकी मदद से, लोअर लेवल की मदद से, ठीक है। उसके बाद आता है अच्छी working condition, healthy relation. Supervisor अगर अच्छा रिलेशन रखता है, अच्छी बात रखता है अपने वर्कर से, तो काम भी अच्छा होता है, कंपनी भी चलती है और प्लांट भी चलता है, ठीक है। वर्कर की सेफ्टी देखना, उसके अलावा ये इनका काम होता है सुपरवाइज़र का। मेंटेन करना स्टैंडर्ड ऑफ क्वालिटी, उनको देखना कि आउटपुट सही हो रहा है नहीं हो रहा है। वर्कर को बूस्ट अप करते रहना, उनके मोरल को बूस्ट अप करते रहना कि हाँ भाई तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो। वेस्टेज देखते रहना कि कहीं वर्कर वेस्ट तो नहीं कर रहा है, टाइम वेस्ट तो नहीं कर रहा है, या रिसोर्सेज का वेस्ट तो नहीं कर रहा है। उसके अलावा इंस्ट्रक्शंस देना, जो भी मिडिल लेवल इंस्ट्रक्शन दे रहा है, जैसे टॉप लेवल मिडिल लेवल को रिस्ट्रिक्शंस देता है और, अ, मिडिल लेवल लोअर लेवल को, और लोअर लेवल के जो हेड होते हैं वो सारे के सारे वर्कर्स को समझाते हैं कि भाई ऊपर से ये ऑर्डर आया है, आपको काम ऐसे ऐसे करना है। सो, आपको अगर मेरी वीडियो ये अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़रा शेयर भी करें भाई। जब तक आप शेयर नहीं करोगे तो मेरे व्यूज़ नहीं बढ़ेंगे, मेरे व्यूज़ नहीं बढ़ेंगे तो मैं इतनी और ज़्यादा आपके लिए मेहनत नहीं कर पाऊँगा। सो ये सब आप करते रहें, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। Okay, bye bye, tata. Next video में मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ और न्यू एनर्जी के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Okay, bye.